नमस्कार, मैं एस्ट्रोलॉजर और टैरो कार्ड रीडर नीलम। चैत्र मास चल रहा है और चैत्र मास में चैत्र नवरात्रों की सीरीज हम लेकर आए हैं आपके सामने। और इस नवरात्रों की सीरीज में आज तीसरे नवरात्रे पर पहुंचे हैं और तीसरे नवरात्रे पर जिन देवी का पूजन किया जाता है वो है मां चंद्रघंटा। मां चंद्रघंटा का अलौकिक रूप, दिव्य रूप, भक्तों को बहुत ज़्यादा कल्याणकारी फल देने वाला। देवी का ये रूप स्वर्ण वर्ण जैसा होता है और इनका नाम चंद्रघंटा इसलिए पड़ा कि इनके मस्तक पर आधे चंद्रमा जैसा चंद्र विराजित रहता है और इन्हें, इन देवी को वीरता और शौर्य का रूप माना जाता है। दस भुजाओं वाली ये देवी अपने हाथों में अस्त्र शस्त्र धारण किए हुए युद्ध की मुद्रा में होती हैं, परंतु ये अपने भक्तों के लिए बहुत ही करुणामयी और कल्याणकारी रूप लेकर आती हैं। इनका इनका ध्यान करने से, इनकी साधना करने से व्यक्ति को अलौकिक दृश्यों का ज्ञान होता है, दृश्यों की अनुभूति होती है, सुगंध की अनुभूति होने लग जाती है जब कोई योगी या साधक देवी का ध्यान करता है। इनका जो वास है वो आपके स्वाधिष्ठान चक्र में होता है और आप इस, इन देवी का ध्यान करने से बहुत सारे लाभ आपको मिलते हैं। देवी चंद्रघंटा का पूजन करते समय उनका एक चित्र एक लकड़ी के साफ पाटे पर कपड़ा बिछाकर उसे सुसज्जित कर लीजिए। इसके बाद पंचामृत से देवी को स्नान कराएं, देवी के चित्र को स्नान कराएं। इसके बाद जो भी यथाशक्ति आप अपने घर में सात्विक भोजन बनाते हैं उसका भोग देवी को लगाएं। आज के दिन छोटी कन्याओं का पूजन करने से और उन्हें मावा दान करने से अत्यधिक लाभ मिलता है। जिन लोगों के घर में धन से संबंधित परेशानियां आ रही हैं उन्हें देवी का ध्यान करते हुए छोटी कन्याओं को मावा और मिश्री दोनों दान में करने चाहिए। आज के दिन देवी चंद्रघंटा का ध्यान आप अगर उत्तरमुखी होकर बैठकर करते हैं और देवी के मंत्रों का उच्चारण करते हैं, या देवी सर्वभूतेषु शक्ति रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः, इस मंत्र का उच्चारण करते हुए आप देवी का ध्यान करें और अपनी समस्त बाधाओं से मुक्ति की प्रार्थना देवी से करें। देवी चंद्रघंटा का करुणामयी रूप आपको जीवन की सभी परेशानियों से दूर कर देता है। आज के दिन नौ कमल के फूल या नौ गुलाब के फूल आप लेकर देवी को अर्पित कीजिए और उनसे प्रार्थना करें कि आपके जीवन में आने वाला जो समय है वो तरक्की लेकर आए और भविष्य में बहुत सारी सफलताएं आपके जीवन में आए। देवी चंद्रघंटा का ध्यान अगर आप मेडिटेशन में करते हैं या उनकी ध्यान साधना करते समय आप उनके चित्र का ध्यान करते हैं और उनके मंत्रों का उच्चारण करते हैं तो उनकी कृपा आपके घर परिवार पर बनी रहती है और आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलते हैं। तीसरे नवरात्रि के दिन दुर्गा सप्तशती के पाठ करने का भी बेहद महत्व है। वैसे तो नवरात्रों के सभी दिन दुर्गा सप्तशती पढ़ना और देवी के गुणगान करना बहुत ज़्यादा फलदायक होता है, लेकिन तृतीय नवरात्रि के दिन खास तौर पर आप दुर्गा सप्तशती का पाठ अवश्य करें, जिससे कि आपके जीवन में और भी ज़्यादा तरक्की आएगी और घर में सुख शांति बनी रहेगी।
इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।